आप इतना ज़बरदस्त पैसा लेते हो और अगर आपका COLLECTION इतना घटिया आएगा ना बॉस, तो ये माफ़ करने वाली बात नहीं है भाई। Mr Bachchan the only hope day one COLLECTION के बारे में बात होगी। अब देखो भाई, इस Film के लिए मैंने सुना है कि रवि तेजा ने तगड़ी Film, अ, फीस ली है और ये Film का जो Budget है कुछ, अ, मैं आपको एक बार क्लियर कर देता हूँ, जो लोग मुझे पू-, पूछ रहे हैं कि भाई इसके COLLECTION सही अच्छे आ रहे हैं या नहीं, थोड़ा सा एक बार मुझे ना कंफर्म करने दो भाई कि इसका जो Budget है वो कितना है, क्योंकि मैंने देखा तो था। हाँ, फिर भी 80 करोड़ Budget है, फिर भी ठीक है यार। एक जगह पे लिखा है 50 करोड़ Budget है, मैं नहीं मानता, अगर होगा तो अच्छी बात है, फिर तो भाई बहुत अच्छा COLLECTION है। इसका जो COLLECTION है, अगर सच में, अ, Budget अगर 50 करोड़ है तो COLLECTION अच्छा है, और अगर 80 करोड़ है तो उतना भी अच्छा नहीं है। पहले दिन की अगर मैं बात करूँ, एक रफ डाटा आया है मेरे पास, वेनसडे को 1.8 करोड़ आया था, क्योंकि ये प्रीव्यू, ये पहले रिलीज़ हुई थी Film, एक दिन पहले आई थी, और थर्सडे को इसका दूसरा दिन नहीं था, उसको फर्स्ट डे ही माना जाएगा, वो प्रीव्यूज़ के साथ रिलीज़ हुई थी। 3.45 करोड़, यानी कि पहला दिन सवा पाँच करोड़ आया है। वर्ल्ड वाइड COLLECTION साढ़े सात करोड़ डे वन आया है। अगर 50 करोड़ Budget है तो ठीक है, 80 करोड़ Budget है तो प्रॉब्लम वाली बात है। मतलब यही है, रवि तेजा भी वही कर रहा है जो अक्षय कुमार आजकल हमारे कर रहे हैं। DOUBLE ISMART की बात करें तो भाई पहले दिन इसने साढ़े सात करोड़ का बिजनेस किया है, HINDI में सिर्फ 45 लाख किया है। इसको लेकर तो बहुत ज़्यादा क्रेज करने की कोशिश की गई थी कि ये Film बहुत कुछ करेगी, लग तो नहीं रहा है भाई, मतलब फिर भी उतना भी तो नहीं किया इसने, एक्सपेक्टेशन तो बहुत थी। ठीक है, फिर भी नॉट बैड। 160 करोड़ Budget है इसका, नहीं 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 नहीं, कुछ तो गड़बड़ है एक सेकंड ना। 90 करोड़, 90 करोड़ Budget है ऑफिशियल, और वर्ल्ड वाइड आया है 14 करोड़ ग्रॉस इसका 14 करोड़ वर्ल्ड वाइड है। अभी नहीं बोल सकते कि ये Film चलेगी या नहीं, क्योंकि उतने अच्छे रिव्यूज़ आए नहीं है। और रेड को भी, I mean red नहीं, रेड को तो अच्छे रिव्यूज़ आए थे, सॉरी, वो मिस्टर बच्चन जो है ना रेड वाली, उसको भी रिव्यूज़ अच्छे नहीं आए, इतना मैंने सुना है। ये तमिल पीपल को मान गया भाई। 13.3 करोड़ COLLECTION, तमिल में 11.7 करोड़ आया है। thangalaan के बारे में बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, 1.5 तेलुगु में आया, 10 लाख मलयालम में आया, 3 लैंग्वेज में रिलीज हुई थी। 13.3 करोड़ रुपीस का बिजनेस किया इसने thangalaan ने। जो लोग पूछ रहे हैं HINDI में क्यों नहीं रिलीज हुई, उसके पीछे रीज़न HINDI में बहुत सी Film थी भाई, अगर ज़्यादा HINDI में करते तो Budget भी ज़्यादा हो जाता। ऑलरेडी सुना है 140 करोड़ Budget है, और अगर 140 करोड़ Budget है तो ये अच्छा, इतना भी अच्छा COLLECTION नहीं है भाई। हाँ, 140 करोड़ Budget है, बोलो भाई। तो प्रॉब्लम तो अभी भी है तीनों भी फिल्मों को। वीडियो को शेयर कर दो।